नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ शर्मिला चौहान। आज हम हैं गंगा घाट के किनारे। जी हां, एन I T के गंगा घाट के किनारे हैं और आप सोच रहे होंगे कि हम क्या करने वाले हैं, क्या हम कोई योगा स्पेशल है या फिर कोई खास कार्यक्रम है। तो हम आपको बता दें कि यहाँ गंगा घाट के किनारे आपको हर रोज मिल जाया करेंगे अरुण सर। अरुण सर जिनसे आप यू पी एस सी और बी पी एस सी बनने की जो तैयारी की प्रक्रिया होती है उसके बारे में जान सकते हैं। और यहाँ पर बाकायदा बच्चे सुबह सुबह उठकर, यानी कि सुबह साढ़े पाँच से आठ बजे तक यहाँ पे बैठते हैं, पढ़ते हैं, वो भी फ्री, यानी कि मुफ्त में अरुण सर उन बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और आज इस खास कार्यक्रम शिक्षा मंत्रा में हम यहाँ आए हैं गंगा घाट के किनारे और यहाँ हम बातचीत करेंगे अरुण कुमार जी से, उनसे बातचीत करेंगे, उनके साथ जो शिक्षक हैं उनसे बातचीत करेंगे। खास आपके लिए ये एपिसोड इसलिए लेकर आ रहे हैं क्योंकि जो बच्चे आई ए एस बनने का सपना संजोते हैं, जो बच्चे बिहार पुलिस में भर्ती लेने का सपना संजोते हैं, उनके लिए ये खास कार्यक्रम, उनके लिए इन शिक्षकों का एक खास संदेश, बच्चे कितना सीख रहे हैं उनके लिए खास संदेश। पटना में इन दिनों एक ऐसी जगह बनी है, या फिर यूं कहे कि एक जगह जो छात्रों के लिए फ़िलहाल बन गई है। ये कोई संस्थान नहीं है जहां पे बच्चे आई ए एस की बनने की तैयारी करते हैं, जहां बी पी एस सी और यू पी एस सी की तैयारी करते हैं, जहां बच्चे बहुत सारे सपने लेकर आते हैं और जहां एक गुरु उन्हें सिखाते हैं। ये कोई संस्थान नहीं है। बात कर रहे हैं हम यहाँ एन आई टी घाट। एन आई टी घाट में जब आप यहाँ आएंगे तो यहाँ आपको बहुत सारे बच्चे मिलेंगे जो पढ़ाई कर रहे होते हैं, अपने सपनों को सजो रहे होते हैं और एक शिक्षक होते हैं जो उनके सपनों को आकार देते हैं, उनके सपनों को जीवंत करने की, उनके सपनों को साकार करने में उनकी मदद कर रहे हैं। वो भी सबसे बड़ी बात है कि वो भी मुफ्त में। जी हाँ, बात कर रहे हैं अरुण सर की, और जो कि सिविल खुद अशोका सिविल सर्विसेज के संस्थापक हैं, उनका इंस्टीट्यूट है, लेकिन बावजूद इसके वो बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हैं लगातार। और सीधा उनसे जुड़ेंगे, ज़्यादा हम आपका वक्त जाया नहीं करेंगे और सीधा अरुण सर से जुड़ेंगे। सर, आज इन दिनों अगर बात करें, इन दिनों की कुछ महीने से आप बच्चों की पसंद बनते जा रहे हैं। लगातार बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो आई ए एस बनने का सपना देख रहे हैं, जो बिहार पुलिस में सेवा करने का सपना देखते हैं और ध्यान आता है अरुण सर। तो कैसा लग रहा है फिलहाल? सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि मुफ्त में सेवा देने का और गंगा घाट में पढ़ाने का ये आइडिया कैसे आया?
देखिए, ये बड़ी अच्छी बात है कि हमारी बिहार की इकोनॉमी जो दिल्ली जाने की ओर सोच रही थी, वो इकोनॉमी बिहार में ही रह जाएगा, बच्चे यहीं रह जाएंगे, यहीं मार्गदर्शन मिलेगा और यहाँ बहुत कम खर्च में जगह मिल जाता है और दिल्ली के कंपेरिजन में वन थर्ड खर्च यहाँ लगता है। और गंगा घाट तो एक इतनी इतना रमणीक जगह है और यहाँ ये जो पटना से लेके और आगे जहाँ जो जगह है राजगीर वगैरह, बख्तियारपुर, ये सब जगह ज्ञान की जगह पहले से ही रही है और यहाँ तो बड़े बड़े ज्ञानी लोग रहे हैं, ऐतिहासिक जगह है। तो यहाँ पर तो कुछ तो वाइब्रेशंस हैं जो कि हमें कंड्यूसिव इन्वायरमेंट मिल जाता है अच्छी पढ़ाई कराने के लिए। और प्रेरणा जो आप बोल रही हैं, प्रेरणा का स्रोत मुख्यतः ये है कि ऋतु जायसवाल जो मेरी पत्नी होती हैं, वो सिंहवाहिनी पंचायत की मुखिया रही हैं। उन्होंने बताया कि यहाँ गंगा घाट पर लोग बैठ के और ग्रुप डी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। और मैं यहाँ के ग्रुप डी के बच्चों से जब मिला तो पता लगा कि बड़ी मेहनत करते हैं। मैं बोला इतनी से इससे कम मेहनत में वो अधिकारी बन सकते हैं, बस थोड़ा सा ओरिएंटेशन चेंज करने की ज़रूरत है। तो क्यों ना अधिकारी बना जाए कि बिहार के बच्चे अधिकारी ज़्यादा बने, कर्मचारी कम बने। तो मैं यही कोशिश करने में लगा हुआ हूँ।
बिल्कुल। और सर बहुत सारी बातें हैं, आप खुद भी मुखिया फिलहाल सिंहवाहिनी पंचायत के हैं और आप एक I A S अधिकारी रह चुके हैं। उन तमाम जीवन शैली को आप अपनी जीवन शैली को छोड़कर बिहार आए, यहाँ पर बसे, आप फिलहाल सिंहवासिनी को सिंहवाहिनी को भी देख रहे हैं, आप बच्चों को भी देख रहे हैं, कितनी बड़ी चुनौती है सर आपके लिए?
देखिए, चुनौती जो मेरा सिंहवाहिनी देखने का है वो बहुत हद तक ऋतु जायसवाल कम कर देती हैं। मैंने बिहार में सुना है कि मुखिया पति मुखिया का काम करते हैं, तो यहाँ मैं तो कर ही रहा हूँ, मैं तो हूँ, और मुखिया पत्नी मुझे सहयोग कर रही है जो पहले मुखिया रह चुकी है और सम्मानित मुखिया रह चुकी है। तो अच्छा है सिंहवाहिनी को दो मुखिया मिल जा रहे हैं, तो मेरा काम थोड़ा आधा हो जा रहा है। और जो यहाँ तक का बात है, ये मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है क्योंकि यहाँ पर कोई राजनीति नहीं है, यहाँ तो सिर्फ शिक्षा है और पुनीत कार्य है और इसमें जो करें वो कंट्रीब्यूशन है। और बाकी जगह लगता है कि पता नहीं मुखिया है तो राजनीति का तो नहीं उद्देश्य है, उद्देश्य यहाँ तो बिल्कुल नहीं है। तो ये बड़ा पुनीत लग रहा है, अच्छा लग रहा है, पा, पावस लग रहा है, आत्मा को संतुष्टि मिल जाती है यहाँ पर आके। तो ये मेरा अपना स्वार्थ है कि मैं बड़ा खुश रहता हूँ यहाँ पर।
बिल्कुल। यहाँ पर जब आप बिहार में सर आते हैं और बिहार में जब आप बच्चों को पढ़ाते हैं, यहाँ की शिक्षा को देखते हैं, आप दिल्ली से आए हैं, दिल्ली में बहुत साल तक आप रहे, क्या एक ऐसी कमी जिसको चेंज करने की बहुत ज़रूरत है?
देखिए, जो शिक्षा की जो कमी है वो तो पूरे भारत की व्यवस्था में है। जो दिल्ली भी जो बच्चे जाते हैं उनको भी आई ए एस वगैरह का सही गाइडेंस नहीं मिलता है। जो सक्सेस रेट है वहाँ भी बहुत कम है। भीड़ रिजल्ट दे रहा है, कोचिंग इंस्टीट्यूट रिजल्ट नहीं दे रहा है।
दरअसल कोचिंग इंस्टीट्यूट जब तक न्यूज़ का प्रत्येक दिन अंतर तक घुस के विवेचना नहीं करेगा तब तक जो है वो डोमेन नहीं पकड़ाएगा जहाँ से क्वेश्चन आते हैं। होता क्या, कोचिंग इंस्टीट्यूट पिछले क्वेश्चन को ही पढ़ाते रहते हैं, उसी के अंदर घुसते रहते हैं, जबकि हर दिन कंपटीशन एक नया टेक्स्ट बुक छापता है जो न्यूज़पेपर है, और वो तीन सौ चार सौ डोमेन खोजना है, वहीं से एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, वहीं से मेंस निकलेगा। इस बात को कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं समझ पा रहा है, क्योंकि डोमेन खोजने में बड़ा मुश्किल है कि जैसे ही हम न्यूज़पेपर में आते हैं, पहला डोमेन अभी आपने देखा होगा कि हम जब बात कर रहे हैं क्लाइमेट की तो दूसरा बात कर डब्ल्यू टी ओ का, तीसरा कर रहे हैं मानसून का, चौथा कर रहे हैं हम यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, छठा कर रहे हैं बांग्लादेश के रिवर का। तो डोमेन बदलता है और उसके इन डेप्थ में जाना पड़ता है। तो ये एक बहुत बड़ी बड़ी बात है कि यहाँ पर मैं खड़ा होके इन सभी चीज़ों को डोमेन के अंदर तक मेहनत करके निकलता हूँ। मैं देख रहा हूँ कि यहाँ के बच्चे किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट से ज़्यादा रिजल्ट दे देंगे, ये मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ के बच्चों को तीस पैंतीस दिन में इम्प्रूव होते देखा है। मैंने ये देखा है कि दस दिन के क्लास में बारह क्वेश्चन ये लोग यूँ हम लोग डिस्कस कर लिए थे। तब यू पी पी एस सी के एग्जाम हुआ, यू पी पी सी एस का, उसमें जो हमारे पैंतीस चालीस क्वेश्चन बीस दिन में आ गए। कल भी डब्ल्यू पी सी एस का एग्जाम हुआ, उसमें पैंतीस चालीस क्वेश्चन हमारे पच्चीस तीस दिन में आ गए। कहने का अर्थ ये है कि ये जो है एक साइंटिफिक बेस यहाँ जो बात हो रही है, ये बिहार की धरती पर एक अनोखा प्रयोग हो रहा है और इसके रिजल्ट मुझे आने की पूरी उम्मीद है और बच्चे इस बात के गवाह हैं, वो बता रहे हैं कि हाँ रिजल्ट उनका आ रहा है।
बिल्कुल, बच्चे बच्चे बहुत खुश हैं, बहुत सकारात्मक प्रतिक्रिया बच्चे दे रहे हैं और ये आपके लिए भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि आपने तो शुरू किया ये सोचकर कि चलिए आप बच्चों में एक अलख जगाएंगे और अब बच्चे आपके सपनों को, जो आपने भी सपना कहीं ना कहीं बच्चों में देखा है, वो सपना पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। लगातार जो बच्चे बी पी एस सी और यू पी एस सी की तैयारी करते हैं सर, सबसे पहली चीज़ जो उन्हें करने की ज़रूरत है क्या है?
निरंतरता, कंसिस्टेंसी, लगातार अगर आप काम करते रहेंगे तो असंभव कार्य भी संभव हो जाता है। मैं कहानी इनको हमेशा सुनाता हूँ कि एक अठारह साल की लड़की डेढ़ सौ किलो के गाय को उठा के दिखाती रहती है। तो दरअसल उसने दस साल की उम्र में उसे गाय ने एक बछड़ा का जन्म दिया था और उस, उसको गोद में उठा के प्यार करती है और डेली उसको उठाने का प्रयास करती रहती है क्योंकि उसको उस बछड़े से प्यार है। और आठ साल के बाद एक करामात होता है कि एक सोलह सत्रह साल की लड़की जो डेढ़ सौ किलो के गाय को उठा लेती है। ये निरंतरता का कमाल है। डेली यहाँ गंगा घाट आए, डेली वो अपने यहाँ मेरे साथ जुड़े, कॉपी दिखाएं, चेक करें। निरंतरता अगर रखेंगे, हम रखेंगे, वो रखेंगे, तो जैसे गंगा प्रवाहमान है वैसे वो कुछ भी अचीव हासिल हो सकता है, वो हो जाएगा।
एक साढ़े पाँच बजे सुबह जग के पढ़ाई करना ये बहुत आसान बात नहीं होता है अरुण सर, और ख़ासतौर पे बच्चे जब पैसे देकर बहुत खर्च करते हैं और इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं वो भी नहीं, थोड़े से उनको भी आलस आ जाता है। तो एक मॉर्निंग मोटिवेशन होता है, तो क्या बच्चों में कोई मोटिवेशन आप देते हैं ताकि सुबह उठ के आते भी हैं और बड़ी संख्या में बच्चे आपके पास आते हैं, तो क्या कोई ऐसा मोटिवेशन दिया जाता है बच्चों को रोज?
देखिए, मोटिवेशन तो आपका लाइफ स्टाइल होता है। गुरु को देख के बच्चे उसको सीखते हैं।
बिल्कुल।
वो देख रहे हैं कि मैं सोलह घंटा पढ़ के तब मैं यहाँ गंगा घाट पर सुबह में खड़ा होता हूँ। मेरे प्रत्येक दिन की पढ़ाई चौदह से सोलह घंटा भी है। मैं चार बजे, जी हाँ, चार बजे सुबह उठता हूँ और रात के ग्यारह बजे तक लगातार पढ़ता रहता हूँ।
आपकी
उसी बीच में खाना भी खा रहा हूँ तो पढ़ ही रहा हूँ, थोड़ा कुछ भी कर रहा हूँ तो पढ़ रहा हूँ, आधा घंटा योगा वोगा कर लिया।
मतलब आप बच्चों के लिए पढ़ते हैं कि अब ये पढ़ाना है फिर ये करना है?
बच्चों के लिए दरअसल वो पढ़ाई तो पूरी प्रक्रिया है जिसमें कि पठन के साथ पाठन जुड़ा होता है। हम पढ़ेंगे नहीं तो पढ़ाएंगे क्या?
जी।
अगर न्यूज आ गया तो मुझे भी तो इन डेप्थ एनालिसिस करना होता है, मुझे भी समझना होता है कि पीछे क्या क्या प्रश्न पूछे जा चुके हैं, आगे क्या प्रश्न बन सकते हैं। तो एक न्यूज़पेपर के डेढ़ घंटा के क्लास के लिए मुझे चौदह घंटा मुझे मेहनत करनी पड़ती है। मुझे कहने में गुरेज नहीं है कि मैं पढ़ के ही पढ़ाता हूँ,
और बच्चों से कहीं ना कहीं सब बच्चों से ज़्यादा मेहनत आप लोग कर रहे हैं, आप कर रहे हैं।
ये करना ही पड़ेगा। गुरु को ज़्यादा ध्यान करना पड़ेगा तभी वो ध्यान की व्यवस्था बच्चों में सिखा पाएगा। तो गुरु को तो मेहनत ज़्यादा करना ही पड़ता है। और ये मेहनत मैं संजोग से ऐसा है कि मैं शुरू से ही कर रहा हूँ, उन्नीस सौ छियानवे से कर रहा हूँ। यही कारण है कि मेरे अपने परिवार में काफ़ी सिविल सर्वेंट हैं, काफ़ी बच्चे हमारे ऐसे गाइडेंस होकर सिविल सर्विसेज कर पाए हैं और लगातार करते रहे। तो मैं हर साल मेहनत करता रहा हूँ। जॉब में भी था तो रात के दो बजे तक पढ़ता ही रहता था, या कभी दो बजे उठ गया तो सुबह के छः बजे तक पढ़ता रहता था। तो पढ़ाई प्रक्रिया में रही है, इस कारण कि ये ज्ञान यहाँ पर दिख रहा है। अदरवाइज अगर मैं न पढ़ता तो मैं न बता पाता। तो पढ़ाई से सीधा रिलेशन है इसका। तो यही उनके लिए मोटिवेशन है। वो देखते हैं कि गुरु जब पढ़ रहे हैं तो वो भी पढ़ेंगे।
गुरु पढ़ेंगे तो बच्चे भी पढ़ेंगे। और सही बात है, जब हम बड़ों से सीख लेते हैं तो बड़ों की तरह बनते हैं, और जब बड़े थोड़ी सी आ, थोड़ी सी आलस बरतते हैं या फिर थोड़ी सी लापरवाही बरतते तो बच्चे भी बरतेंगे, जाहिर सी बात है। और एक शिक्षक के तौर पर आपने खुद कहा कि चौदह से बारह से चौदह घंटा आप पढ़ते हैं, तो एक बच्चे के लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अभी बच्चा भी उतना मेहनत नहीं कर रहा है। और इन दिनों सर जिस तरह से लापरवाही की खबरें आ रही हैं, बी पी एस सी लीक की खबरें आ रही हैं, उनसे बचने के क्या उपाय हैं? जो बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं इसमें इन्वॉल्व होते हैं, कहीं ना कहीं वो पढ़ाई ना करके, लॉन्ग कट ना करके लेके वो शॉर्टकट अपनाने के तरीके में रहते हैं, तो इससे कैसे बचे बच्चे?
देखिए, दो तरीका है। एक तो अपने को मजबूत करना है जो हम लोग कर रहे हैं, और दूसरा ये गलत कहना कि बच्चे सक्रिय राजनीति में ना आए।
बच्चे उन्हीं समय में भी सक्रिय राजनीति में आए। अगर उन्नीस सौ पाँच के आंदोलन के बाद से भारत देश के छात्र अगर सक्रिय राजनीति में नहीं आते तो हम आप यहाँ बैठ के अपने आर्टिकल नाइनटीन वन के तहत या आर्टिकल इक्कीस के तहत यहाँ पर मैं आपका अधिकारों का यहाँ पर नहीं निर्वाह कर पाता। तो राजनीति तो आपको करनी पड़ेगी, because it is a way of life, ये चेंज करता है। हाँ, राजनीति का रूप जो है हमारा अहिंसात्मक होना चाहिए, विरोध होना चाहिए और चुनाव के प्रति हमारी सक्रियता होनी चाहिए कि क्या हमारे लिए अच्छा है। इस पर डेली रेफरेंडम होना चाहिए, लोगों में विचार बनने चाहिए, प्लेबिसाइट होनी चाहिए। और अंत्योदय का मतलब होता है जो सबसे मार्जिन पर जो व्यक्ति है, चाहे वो माइनॉरिटी का हो और चाहे वो गरीबी का हो, वो सबों के लिए योजनाएं बराबर है, क्योंकि सब देश के नागरिक है, ये कोई यहाँ किराएदार नहीं है, हम सब हकदार हैं। तो ये बात के लिए हमारी बात सुनी जानी चाहिए। हाँ, तरीका हिंसात्मक होना चाहिए।
बिल्कुल, तरीका हिंसात्मक होना चाहिए। और एक आखिरी सवाल हम करेंगे कि जाते जाते बच्चों के लिए एक ऐसा संदेश हम चाहेंगे कि अरुण सर, क्योंकि बच्चे अरुण सर को बहुत सुन रहे हैं, बहुत समझने की कोशिश कर रहे हैं। जो बच्चे गंगा घाट आ रहे हैं वो तो सुन रहे हैं, लेकिन बहुत सारे बिहार के ऐसे हिस्से में भी बच्चे हैं या फिर बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो आई ए एस अधिकारी बनने का ख्वाब संजो कर रखे हैं, आपके बारे में जान रहे हैं, तो आपको सुनना चाहते हैं। उन बच्चों के लिए एक छोटा सा संदेश, एक मोटिवेशन संदेश, मोटिवेशनल स्पीच कह ले या संदेश कह ले,
एक निरंतर लिखने का अभ्यास, मुजबानी निरंतर लिखने का अभ्यास। बस एक लाइन अगर बच्चा साध ले जिंदगी में, कट कॉपी पेस्ट न करे। मैं बोला मुजबानी निरंतर लिखने का अभ्यास करे, वो एग्जाम निकल जाएगा,
ताकि मेंस भी निकल जाए, इंटरव्यू भी निकल जाए।
पी टी भी निकल जाएगा।
मुंह जुबानी लिखने का निरंतर अभ्यास। आपने सुना उन्होंने क्या कहा कि आप लिखते भी रहें ताकि आपका मेंस भी निकल जाए और आप बोलते भी रहें ताकि आपको जो इंटरव्यू में काफ़ी बच्चों को परेशानी हो जाती है। इन दिनों आपने देखा होगा कि जो यू पी एस सी का रिजल्ट निकला है, जिनका मेंस निकला उन्हें इंटरव्यू में बड़ी परेशानी हुई।
नहीं, इंटरव्यू में परेशानी बोलने का अभ्यास नहीं था। बोलने से तो बच्चे को खड़ा कर दीजिए, इंटरव्यू में नहीं बोल पा रहे हैं, वो बाहर में बड़ा अच्छा भाषण देते हैं। दरअसल वहाँ भी है कि उन्होंने लिख कर प्रैक्टिस नहीं किया तो उनके पास फैक्ट उस समय याद नहीं आता है। लिखा हुआ नहीं रहता उनका मुजबानी, वो पढ़ा हुआ रहता है तो वहाँ भूल जाते हैं। लिखा हुआ रहेगा
एक होता है फैक्ट बोलना, एक होता है कुछ भी बोल देना, तो फैक्ट फुल वो नहीं बोल पाते।
नहीं बोल पाते क्योंकि उन्होंने लिखा नहीं होता है ना। मुझ लिखने का
तो इसके लिए वही आपका जो आपने मंत्र दिया, निरंतर निरंतरता, आप लिखते रहिए और मुंह जुबानी बोलने का प्रयास करते रहिए। तो ये हमारे साथ अरुण सर है। सर बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम बच्चे बच्चों से हम बात कर रहे थे, बोला आप
मेरा मुजबानी का मतलब है कि बिना देख के लिखने। मुजबानी मतलब कि हाँ कि आपने पढ़ लिया, अब बिना देखे आपको लिखने का अभ्यास करना, उतारना नहीं है।
बिल्कुल हम्म बिल्कुल
हाँ, मतलब का पढ़ लिया, कॉप किताब बंद किया है, अब आप लिख के देखिए कि आपको कितना फैक्ट याद है।
याद कर लिया।
इसको कहते हैं मुजबानी निरंतर लिखने का अभ्यास।
अच्छा, एक सवाल और मेरे जहन में आया, सुबह जो तैयारी करते हैं या फिर कोई भी परीक्षा हो, कोई भी पढ़ाई हो, जो बच्चे हैं वो सुबह उठ के, उन्हें कहा जाता है कि सुबह शांति रहती है, कुछ भी याद हो जाता है, तो सुबह आपके बच्चे यहाँ पर आते हैं तो कितना प्रभाव पड़ता होगा इससे?
देखिए, बायोलॉजी है, हम हम और आप जो हैं वो जीन और इन्वायरमेंट से बना है। हमारा जीन जो है ना सर्काडियन रिदम में चलता है, तो बायोलॉजिकल साइकिल है, जहाँ का जो मेरिडियन है उसके हिसाब से हमारी ऊर्जा शक्ति जो जागृत होती है। सुबह के समय में अगर आप सूर्योदय से पहले उठते हैं तो आप ज़्यादा सकारात्मक और सक्रियात्मक ढंग से आप ज़िंदगी में ज़्यादा ऊंचाई को हासिल कर सकते हैं। यह वैज्ञानिक तथ्य है। अब यहाँ के आदमी के लिए लोग बड़े बात करते हैं कि यहाँ जब सुबह होता तो अमेरिका में रात होती है। भाई वहाँ के लोगों के लिए वहाँ के समय के हिसाब से सुबह उठने से वो ज़्यादा हासिल करेंगे। तो जिस जगह पर आप हैं वहाँ आप सूर्योदय से पहले उठें और अपने कार्य को करेंगे तो सुबह छः बजे से दस बजे जितना कार्य आप कर लेंगे, लेट उठने वाले वो दिन भर में उतना काम करेंगे, तो आप समय बचा लेते हैं।
बिल्कुल,
तो सुबह उठना तो ज़रूरी है ही। अब पता नहीं वेस्टर्न कल्चर की देन है या मटेरियलिस्टिक कल्चर का then है कि बच्चों में आइडिया नहीं हो रहा है,
इन दिनों ज़्यादा हो गया है ये, कहीं ना कहीं सोशल मीडिया और फोनोफोबिया की वजह से भी ज़्यादा हो गया है।
ज़्यादा हो गया जी हाँ।
बिल्कुल, चलिए, तमाम जानकारी, तमाम बातचीत के लिए और बच्चों को एक खास मैसेज देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका अरुण सर। तो ये हमारे सर आ, साथ अरुण कुमार जी थे, जिन्होंने बताया कि किस तरह से बच्चों को पढ़ाई करनी चाहिए और बच्चों को अपना जो अभ्यास है वो रखना चाहिए। लगातार आप भी अगर चाहे तो गंगा घाट आइए, यहाँ पे आप भी आकर ज्ञान ले सकते हैं, सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, समझ ना आए तो पूछ भी सकते हैं। नमस्कार।
अबे गुड्डू ठीक से लगाओ बे, रिश्तेदार आएंगे तो उनको लगना चाहिए ना कि इस घर में हमारे चंदा का कितना मान सम्मान है और आज हम और हमारा परिवार कितना खुश है। हाँ। <laughs> हम तो आपको बताना ही भूल गए, हमारी चंदा इतने सालों बाद गाभन हुई है। हाँ। <laughs> और पहले जो दो खाए ना तो स्वस्थ और तंदुरुस्त कैसे रहेगी? भला हो मधुसूदन गोल्ड पशु आहार का, जिसके देने से हमारी चंदा गाभन हुई और उसको एक रिष्ट पुष्ट बच्चा हुआ। अगर आप भी अपने पशुओं से करते हैं प्यार तो उन्हें दीजिए सिर्फ और सिर्फ मधुसूदन गोल्ड पशु आहार, भाग खुल जाएंगे।
चलिए, कुछ ऐसे छात्र हैं जो बहुत पहले दिन से, यानी कि जब ये शुरू हुआ था, जब गंगा घाट पे पढ़ाई शुरू हुई थी, तब से ये छात्र पढ़ाई कर रहे हैं और अरुण सर से जो मार्गदर्शन है वो ले रहे हैं। उनसे ज़रा बातचीत करते हैं। आप पहले दिन से आ रहे हैं, कब से यहाँ पे जो गंगा घाट पे पढ़ाई हुई है वो शुरू हुई?
फर्स्ट रोज तेईस मई से शुरू हुए हैं, तेईस मई दो हज़ार बाईस से। तो हम लोग ऐसे योगा करने के लिए आ जाते थे, तो कुछ ही माइक से अनाउंस हुआ तो हम लोग आए देखने के लिए कि देखते हैं क्या है। तो फिर देखे तो सर का अनाउंस हुआ, सर जैसे कि I S जो है स्वेच्छा सेवा निर्मित ले चुके हैं और ये सी बी सी जो है आपको केंद्रीय सतर्कता आयोग उसका वो कमिश्नर रह चुके हैं। तो यही सब बात बोले तो देखे कि पढ़ाई बहुत। तो उस समय सर बोले कि ये जो है यहाँ पे हम लोग प्रत्येक रोज न्यूज़पेपर एनालिसिस करेंगे। जो एक इंग्लिश का न्यूज़पेपर है आपको द हिंदू, वो आपको सिविल सर्विसेज में उसी से ज़्यादातर आंसर आता है, माने क्वेश्चन माने उसका निकाला जाता है। तो वो सर उतना हार्ड पेपर का उसी का न्यूज़पेपर नहीं, उसका सर उस समय छोटा टूटी फूटी भाषा में बोले कि ये जो हम लोग जो है समाचार पे विचार रखेंगे, इसका नाम ही क्लास का रखे हुए थे समाचार पे विचार, यानी प्रत्येक रोज जो न्यूज़पेपर होता है उसके स्थिति के अनुसार उसको एक टॉपिक निकालते हैं और उसी पे जो है ना जैसे कि डोमेन को स्टैटिक से माने जो हम लोग को माने भूगोल हिस्ट्री से जोड़ते हैं, यही सब है। बहुत अच्छा।
बिल्कुल, बहुत अच्छा लगा। आपको कितना समझ में आता है सर जो समझाते हैं, लगता है कि हाँ चलिए यहाँ आना सफल हुआ? किस तरीके से समझाते?
सर की स्ट्रेटजी बाकी जो कोचिंग में करवाते हैं, जो स्टैटिक पोर्शन करवाते हैं वो लोग, उससे बहुत ही अलग है। सर जो है जो करंट डोमेन में चल रहा है, जिससे कि क्वेश्चन अक्सर आते हैं यू पी एस सी या जो भी सिविल सेवाएं परीक्षाएं हैं, उनका जो पैटर्न है कि जो अभी समकालीन बातें चल रही हैं उससे प्रश्न ज़्यादा रहते हैं, तो सर उसी पे फोकस करते हैं। जो न्यूज़पेपर में चल रहा है, जो सर का जो कंसेप्ट है समाचार पे विचार, उसको कनेक्ट करते हैं बाकी जो हमारा स्टैटिक डोमेन है, इतिहास से, भूगोल से, पॉलिटी से, बाकी चीज़ों से। तो इससे बहुत ही वे सारी बातें पता चलती हैं जो पुस्तकों में नहीं लिखी हैं, किस तरह इंटरकनेक्शन बनाना है चीज़ों का और चीज़ों को जोड़नी है।
सुबह
और सर जो बोलते हैं अधिकारी का ये एक विशेष गुण होना चाहिए कि जो चीज़ों को, डॉट्स को कनेक्ट करे।
चलिए सबसे हम थोड़ा थोड़ा बात कर लेते हैं। अभी पहले से आ रहे हैं, आ, आपसे अगर बात करें क्या बनना चाहते हैं?
हम मैं बी पी एस सी का तैयारी करता हूँ।
यू पी एस सी की तैयारी करना चाहते हैं। अगली परीक्षा क्या लगता है कितना सफल होने वाला है, कितने सफल होने वाले हैं उसमें आप?
सफलता निश्चित है मेरी।
तैयारी हो रही है पूरी तरह से?
जी जी।
क्योंकि तैयारी तो एक साल दो साल पहले ही शुरू करनी होती है, जो भी यू पी एस सी और बी पी एस सी की तैयारी होती है, तो जो मोटिवेशन है कितना मिल रहा है?
मैं दो तीन बार पहले बैठ चुका हूँ मेंस में, लेकिन एग्ज़ाम में यहाँ के कोचिंग मैंने कोचिंग भी किया था और मुझे मतलब मुझे खुद सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा था और मेरा कॉन्सेप्ट जो इनोवेटिव नहीं था।
आप सेटिस्फेक्शन मिल रहा है कि नहीं?
अब मुझे लगा कि अब अब एक भी एक बार ही मैं पास कर जाऊंगा अब।
बहुत बढ़िया। आप बताइए, अभी कब से आ रहे हैं?
जी मैम, अ, हम तो शुरू से ही आ रहे हैं, बट मेरा अभी प्रिपरेशन नया हो रहा है क्योंकि अभी ग्रेजुएशन मेरा कंप्लीट नहीं हुआ है। तो आप अभी पूछ रहे थे कि सबसे बड़ा मोटिवेशन क्या है इतना सुबह में उठ के आने का, तो सबसे बड़ा तो होता है ये कि हमको यहाँ पे आने से ये फायदा हो रहा है कि समझ में आ जा रहा है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। सबसे बड़ा फायदा यही है अभी, क्योंकि मैं हम नए हैं अभी पढ़ाई में, यू पी एस सी या बी पी एस सी की प्रिपरेशन में, तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये है। और सर जो भी पढ़ाते हैं वो समझ में आ जाता है, सबसे बड़ा बात ये है, इसीलिए आते हैं मैम इतना सुबह उठ के।
बहुत शुक्रिया आप लोग का। तो आ, क्या क्या करना चाहती हैं आप?
जी, अ, अ, अधिकारी बनना है।
आई ए एस ऑफिसर बनना है।
जी जी।
बिल्कुल, तो आई ए एस ऑफिसर बन के आप बिहार की सेवा करेंगी और उसके बाद बाहर जाएंगी, क्या करना है, क्या पूरा मोटो है?
ज- शुरुआत तो गांव से ही होती है, पर आई ए एस ऑफिसर बनेंगे तो सेंटर को रिप्रेजेंट करेंगे, तो जहाँ भी भेजा जाएगा वहाँ अच्छा काम करने का लक्ष्य।
चलिए, एक और हमारे साथ है, आपका नाम क्या है?
जी मैम, प्रिया।
प्रिया, आपको आ, क्या बनना है प्रिया?
मैम पहले तो मैं बी पी एस सी का प्रिपरेशन कर रही हूँ और आज मेरा मैम फर्स्ट क्लास है।
फर्स्ट क्लास कितना समझ में आया?
मैम बहुत अच्छा लगा सर से पढ़ के और बहुत मैंने अच्छा ही समझ में आया, लेकिन कुछ कुछ बातें मुझे नहीं समझ में आई।
तो पहला दिन है और आप करते रहिए और मैं भी आपको जितनी भी आपकी समस्याएं हैं सर है दूर करने के लिए, बाकी भी सर हैं उनसे बातचीत करेंगे। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे हमारे साथ हैं, तमाम बच्चों से, तमाम छात्रों से बातचीत करने की हम कोशिश करेंगे और उसके बाद हम बातचीत सर से भी करेंगे। लेकिन यहाँ पर आपका नाम क्या है और कितने दिन से आ रहे हैं आप?
नवीन कुमार। लगभग दस दिन से।
दस दिन से आ रहे हैं। दस दिन में कितना कुछ सीखा?
बहुत कुछ। सबसे बड़ी बात है कि यहाँ गाइडेंस अच्छा मिल रहा है सर का, क्योंकि सर अपने एक्सपीरियंस होल्डर हैं, बी पी एस सी टॉपर रहे हैं, आई ए एस अच्छा रैंक के साथ रहे हैं, सिविल सर्विस में रहे हैं, तो उनका गाइडेंस सबसे बड़ी बात है। खुद से पढ़ने के लिए भी प्रेरित करता है और खुद से पढ़ने में इंटरेस्ट भी आता है। यही सब मतलब क्वेश्चन कैसे लिखना चाहिए, आंसर मतलब कॉपी चेक करके खुद बताते हैं, इनपुट बताते हैं उसमें।
बिल्कुल, और यहाँ पर सबसे अच्छी बात है कि फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जाता है। यहाँ पे कुछ बच्चे हैं, यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जाता है। इससे कितना मतलब आप लोग के लिए कितनी सहूलियत वाली बात है।
हमारे लिए बहुत सहूलियत है, जो कहीं पर कोचिंग वगैरह नहीं कर पा रहे हैं उनको यहाँ पर करंट अफेयर और डेली न्यूज़ एनालिसिस हो जाती है, जिससे उसको बहुत हेल्प मिलती है।
आप यहाँ इससे पहले कहीं कोचिंग करते थे?
नहीं,
अभी नहीं करते थे। और आप करना क्या चाहते हैं?
बी पी एस सी करना है मुझे।
बी पी एस सी क्रैक करना है, बहुत अच्छा। और आप सभी के लिए बहुत गुड लक है हमारी तरफ से। आप बताइए, आप क्या करना चाहते हैं?
मैम पहले तो सर का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं इतना अच्छा एजुकेशन क्वालिटी।
आपने कभी इससे पहले कहीं कोचिंग करी है?
नहीं मैम, मैंने तो कभी नहीं की थी, पहली बार आया था सर के पास, तो वही बीस दिन से रेगुलर कंटिन्यू बना हुआ, उसमें बहुत कुछ जानकारी मिली है और स्टैटिक से डायनेमिक्स या डायनेमिक्स से स्टैटिक्स की तरफ। और डायरेक्ट सर का एक खासियत बात यह है कि वो मेंस की तरफ ज़्यादा फोकस करते हैं। स्टार्टिंग से ही लिखने के जो होता है ना क्राइटेरिया, वो बिल्कुल निरंतर डेली कुछ ना कुछ लिख के लाने लाने के लिए अंदर कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। अगर आप बी पी एस सी का एस्पायरेंट है या कुछ भी यू पी एस सी, तो उसमें थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ता है आंसर राइटिंग को लेकर और भी बहुत कुछ।
बिल्कुल, चलिए, तो छात्रों से बातचीत हो गई है, अब सर से बातचीत करने की कोशिश करेंगे।
चलिए, तो गंगा घाट में अरुण सर के अलावा एक और सर हैं जो लगातार बच्चों को पढ़ा रहे हैं और वो है देवेंद्र कुमार सिंह। सर से हम बातचीत करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बता दें कि सर में बहुत सारे जो क्वालिफिकेशंस किए हुए हैं और बहुत सारे गुण हैं। कितने गुण हैं, क्या उन्होंने किया है, क्या पढ़ाई की और अभी क्या कर रहे हैं, वो सब आप देख रहे हैं और उसके बारे में थोड़ी हम जानकारी सर से ही ले लेंगे। लेकिन आपको इतना बताते चले कि जो बच्चे गंगा घाट में सुबह साढ़े पाँच बजे से आते हैं वो सर की वजह से भी आते हैं, अरुण सर की वजह से अभी आते हैं। तो देवेंद्र सर से ज़रा बातचीत कर लेते हैं। सर, सबसे पहले हम चाहेंगे कि आपने क्या कुछ अब तक किया है ये ज़रा बताइए।
अगर क्वालिफिकेशन के नाम पर देखें तो मैंने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है, मैंने आई I T Kanpur से एम टेक की पढ़ाई की। उसके बाद मैंने मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब भी की एज अ हाईवे इंजीनियर। उसके बाद मुझे लगा कि थोड़ा सा समाज के लिए कुछ करना चाहिए, क्योंकि मेरे घर में लगभग सबने ही इंजीनियरिंग की ही पढ़ाई की। हम चार भाई हैं, चारों ही आई I T से एम टेक हैं। तो कुछ दिन नौकरी करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि कुछ समाज के लिए भी करना चाहिए। और वो उस समय एंटी करप्शन का टाइम चल रहा था देश में, दो हज़ार ग्यारह की बात थी, एक मूवमेंट चला हुआ था। मैंने अपनी जॉब से रिज़ाइन किया और मैं लोगों की सेवा के लिए लग गया। आर टी आई में दो हज़ार सात से लगा रहा था, तो आर टी आई में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। जॉब मैंने छोड़ी तो मेरा उस समय दिमाग में ये चल रहा था कि मैं लोगों के बीच जाके इस कानून के बारे में अवेयरनेस फैलाऊंगा, जिससे कि लोग जो सरकारी विभागों में अपना काम कराते हैं उसके लिए वो रिश्वत न दें, लिखा पढ़ी से ही अपने काम छोटे मोटे करा सकें। ये सोच के मैंने अपनी जॉब छोड़ दी थी दो हज़ार चौदह में। तीन साल तक लगातार लोगों के बीच मैंने बैठ के समाज सेवा की, उनके दर्द को समझा, उनके लिए सरकारी कार्यालयों के चक्कर लगाए, आर टी आई फाइल की, ट्रेनिंग दी, सब कुछ किया। फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि थोड़ी सी लीगल बैकिंग की रिक्वायरमेंट है, लॉ का थोड़ा और नॉलेज चाहिए, या कोई ऐसा वकील हमें चाहिए साथ में जो कि कोर्ट तक पहुंच सके अगर आप बात आगे तक जाती है तो।
तो आपने लॉ किया,
हाँ, फिर मैंने ढूंढा कि कोई ऐसा लाइक माइंडेड वकील मिल जाए जो फ्री में काम करे और ऐसे ही दौड़ता रहे लोगों के लिए, लेकिन शायद मैं सक्सेसफुल नहीं हो पाया उसमें। तो मैंने सोचा ठीक है, मैं ही खाली बैठा हूँ, मैं खुद ही पढ़ाई कर लेता हूँ। मैंने फिर दिल्ली विश्वविद्यालय के लॉ का एग्जाम निकाला एंट्रेंस, वहाँ पर तीन साल मैंने एल एल बी की दो हज़ार सत्रह से बीस के बीच में। बीस में ख़त्म होने के बाद कोरोना का थोड़ा टाइम चला, उस बीच में मैं आ, मैंने कुछ ज़्यादा काम नहीं किया, जैसे सब कुछ डिस्टर्ब था वैसे सारा कुछ चलता रहा। दो हज़ार बीस के बाद फिर मैंने कंटिन्यू किया अपनी समाज सेवा को। और अभी जब मुझे पता चला कि अरुण सर गंगा घाट पे कुछ बच्चों को फ्री में पढ़ा रहे हैं, उनको आगे उनके भविष्य सुधारने के लिए काम कर रहे हैं, तो फिर मुझे लगा कि मुझे भी अपना इसमें एक कंट्रीब्यूशन देना चाहिए, जितना भी थोड़ा बहुत। तो यहाँ पर मैं आकर इनको पॉलिटी, इकोनॉमी और भी करंट अफेयर्स से चीज़ें जो हैं उसको मैं पढ़ाया करता हूँ।
तो आप शुरू से ही इससे जुड़े हुए हैं?
हाँ, मैं शुरू से जुड़ा हुआ हूँ। जिस दिन कोचिंग खुली थी मैं यहाँ पे एज अ गेस्ट आया था यहाँ पे कि बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आप आइए देखिए, और मुझे इतना पसंद आया कि फिर मैं यहीं रुक गया।
आप यहाँ रुक गए, अभी कैसा लग रहा है? आप जो करना चाह रहे थे, दिमाग में एक था कि कुछ अलग करना है, कुछ ऐसा करना है, सुकून मिले, आप सुकून ढूंढ रहे थे बेसिकली, सुकून मिला?
सुकून मुझे पिछले दस साल से मिल रहा है, मैं लगभग सुकून ही पा रहा हूँ। मैं वही करता हूँ जो मुझे पसंद आता है और यही कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ये पसंद आ रहा है।
सुबह सुबह बच्चों को पढ़ाना, बच्चों को नई नई चीज़ों के बारे में जानकारी देना, जाहिर सी बात है यू पी एस सी बी पी एस सी की शिक्षा देना बहुत आसान है, आपके लिए कितना चुनौती भरा है ये?
देखिए, आप जब किसी को पढ़ाते हैं तो आपको खुद भी पढ़ना होता है उसके बारे में। और जहाँ तक करंट अफेयर्स की बात करें तो ये रोज़ का है, आपको रोज़ का एक नया सिलेबस मिलता है, रोज़ आपको पढ़ाना होता है। तो मैं जब बच्चों को पढ़ा रहा हूँ तो पढ़ाने के साथ साथ मैं खुद भी पढ़ा रहा हूँ, मेरा भी ज्ञान बढ़ रहा है। तो ऐसा नहीं कि ये केवल वन वे है, मैं कुछ दे रहा हूँ, वो देने के लिए मैं भी कुछ पा रहा हूँ। और सवेरे सवेरे उठ के गंगा किनारे ताज़ी हवा में इस तरह का माहौल पाना ये अपने आप में सुखद है, बड़ा सुकूनदायक है।
बिल्कुल, बहुत सुकूनदायक है। अभी अभी और आ, पहले की पढ़ाई में बहुत डिफरेंस आया है सर, तो आप कुछ नई टेक्निक का भी इस्तेमाल करते ताकि बच्चों को पढ़ाया जा सके?
देखिए, एग्जाम में मेनली दो तरह का ज्ञान चाहिए होता है, नॉलेज चाहिए होता है। एक वो जो हमारी बुक्स में प्रिंटेड है, जो आमतौर पर लूसेंट्स या घटना चक्र या और भी कई बुक्स आती हैं, उसमें वो प्रिंटेड है, वो स्टैटिक नॉलेज है। एक हमारे सिलेबस का काफ़ी पार्ट स्टैटिक होता है जो कि फिक्स है, वो एग्जाम में आएगा, बच्चे कर भी लेंगे क्योंकि वो बुक्स पढ़ते हैं, मेहनत करते दिन रात लगे रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसा पोर्शन है जो एग्जाम का जो करंट न्यूज़ के बेसिस पे होता है, उस करंट न्यूज़ के बेस पे हमें उस स्टैटिक फैक्ट को फिर से जाके देखना पड़ता है। हमारा प्रयास वो है कि यहाँ पर हम न्यूज़ के बेसिस पे न केवल वो डायनामिक फैक्ट, रोज़ बदलती हुई चीज़ों के बारे में बताएं जो कि सिलेबस में नहीं आ सकता। अभी कोई भी बुक बनी हो, पहले से छपी हो, उसमें रशिया यूक्रेन क्राइसिस नहीं होगी, इन्फ्लेशन के लिए जो रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं वो नहीं होंगे, डब्ल्यू टी ओ की कॉन्फ्रेंस हुई वो नहीं होगी। इससे एग्जाम में क्वेश्चन रखे हैं, इसके लिए बुक्स कौन सी पढ़ी जाए, कोई ऐसी बुक्स नहीं है। और यहाँ पर कोई ऐसी कोचिंग भी नहीं होती है बच्चों के लिए जो रोज़ उनको करंट अफेयर्स के बारे में पढ़ा सके। तो हमारा प्रयास ये है कि वो जो डायनामिक नॉलेज, वो जो सिलेबस का बहुत सारा पार्ट, बहुत सारे क्वेश्चन जो करंट के चक्कर में छूट जा रहे हैं बच्चों को, उनको यहाँ पे पूरी तरह से कवर किया जाए। साथ ही साथ इसको लिंक किया जाए उस स्टैटिक नॉलेज से जो उनके बुक्स में है, जिससे कि वो जाकर उसको पढ़ें, उसको देखें और रिवाइज हो जाए उनका कॉन्सेप्ट।
बिल्कुल, बच्चों के साथ आप भी बहुत, आप लोग भी बहुत मेहनत करते हैं। एक शिक्षक का बहुत अहम रोल तो होता ही है, लेकिन एक शिक्षक के लिए वो सबसे अच्छा पल कब होता है? अभी तो फिलहाल परीक्षाएं नहीं है ताकि बच्चे टॉप करें तो आपको तो जाहिर सी बात है बहुत खुशी होगी, बच्चों से ज़्यादा आपको खुशी होगी। अभी फिलहाल कौन सा ऐसा पल होता है जब आपको एक शिक्षक के तौर पर बड़ा गर्व फील होता है?
देखिए, उम्मीद बहुत बड़ी चीज़ होती है। अगर गंगा घाट पे बच्चे आके सुबह साढ़े पाँच बजे से पढ़ रहे हैं तो आप सोचिए समाज का एक कौन सा तबका है। अगर वो तबका नहीं है जो बहुत पैसे वाला है, पैसे वाला होगा तो सवेरे सात बजे तक उठ के सो के ही नहीं उठेगा। ये वो लोग हैं जो सवेरे उठे हैं, जिनके अंदर एक उम्मीद है, जो बिहार के अलग अलग जगहों से यहाँ पटना में आके किराए पे रह रहे हैं और सवेरे साढ़े पाँच बजे शार्प वो अटेंडेंस देने बैठ जाते हैं। यहाँ पे कभी धूप निकली है, कभी बारिश का माहौल है, कभी कुछ भी है, वो डटे हुए हैं, पढ़ रहे हैं। मतलब कि उनको ज़रूरत है, उनके अंदर जज्बा है। तो ऐसे लोगों की यात्रा में ऐसे लोगों की यात्रा में अगर हम भागीदार बन रहे हैं तो मुझे वो उम्मीद सामने दिख रही है कि आगे आने वाले समय में जब एग्ज़ाम निकलेगा और यहाँ के बच्चे निकालेंगे तो एटलीस्ट मैं एक इंसान अगर एक का भी करियर बना सका तो मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा संतोषजनक होगा।
बारिश में भी बिल्कुल बहुत संतोषजनक होगा। और हमारे साथ देवेंद्र कुमार जी थे और इनसे हमने बातचीत की एक शिक्षक के तौर पे किस तरह से एक बच्चों को पढ़ाते हैं। और शिक्षक के लिए हम लोग सोचते हैं, एक स्टूडेंट के तौर पे हम लोग हमेशा सोचते हैं कि अरे टीचर्स के लिए बहुत आसान होता है, आसान नहीं होता है। इनके बारे में भी आपने देखा कि कहाँ से थे और कहाँ पे फ़िलहाल हैं। तो बहुत सारी चीज़ें बदलती हैं, हमेशा समय बदलता रहता है और यही इनके साथ भी है। और आपके सामने जीता जागता उदाहरण है देवेंद्र जी। एक शिक्षक के लिए भी उतना ही चुनौतीपूर्ण होता है जितना आपके लिए होता है। शिक्षक भी आपके लिए उतने ही उतना ही मेहनत करते हैं जितना आप करते हैं, या फिर यूँ कहें आपसे कहीं ज़्यादा।